तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जन्म प्रमाण पत्र के बारे में, जो कि ऑनलाइन कैसे बनाया जाता है, यानी BIRTH CERTIFICATE ONLINE APPLY कैसे किया जाता है। तो बर्थ सर्टिफिकेट हर एक व्यक्ति के लिए सबसे ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स है और ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स में से सबसे फर्स्ट डॉक्यूमेंट्स वही है बर्थ सर्टिफिकेट, जो कि बर्थ सर्टिफिकेट बनाने के बाद उसी बर्थ सर्टिफिकेट के आधार पर और भी जितना डॉक्यूमेंट्स होता है बर्थ सर्टिफिकेट के आधार पर ही बनाया जाता है। तो चलिए हम देखेंगे कि बर्थ सर्टिफिकेट किस प्रकार अप्लाई किया जाता है, यानी जन्म प्रमाण पत्र ऑनलाइन कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र ओपन कर लेना है। इसके बाद यूआरएल बार में लिखना है सी आर स्रोगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद ऊपर में जो वेबसाइट आपको सबसे पहले मिलता है C R Srogi dot G O V dot in, इसको ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ इस प्रकार का पेज डिस्प्ले होता है। तो आपको यहाँ सबसे पहले एक आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना होता है, जो कि यहाँ से जनरल पब्लिक साइन अप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ यूज़र नेम अपना नाम डालेंगे। इसके बाद यहाँ एक ईमेल आईडी डालेंगे। इसके बाद यहाँ एक मोबाइल नंबर, इसके बाद यहाँ date of occurrence of event, मतलब जिस दिन बच्चा पैदा हुआ है उस दिन का यहाँ डेट भरना है, डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ से आप डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ नीचे आ जाना है, स्टेट में अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ डिस्ट्रिक्ट में अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ सब डिस्ट्रिक्ट में अपना सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ विलेज में अपना गांव का नाम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पंचायत में ऑटोमेटिक आपका नाम फिल होके आ जाएगा। इसके बाद ये कैप्चा यहाँ पे भरेंगे और रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक करते हैं, आपने जो यहाँ पे ईमेल आईडी दिए थे उस ईमेल आईडी पर आपका यूज़र आईडी भेज दिया जाता है और एक उसके साथ साथ पासवर्ड क्रिएट करने का लिंक भी भेज दिया जाता है, जिस पर आपको क्लिक करके अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। जैसे ही यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं, आपको यहाँ अपना यूज़र आईडी डालना है, जैसे कि मेरा यूज़र आईडी ये है। इसके बाद नीचे अपना पासवर्ड डालना है। इसके बाद ये कैप्चा जो है यहाँ पर फिल करना है, जैसे कि मैं यहाँ डाल देता हूँ। इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन कर जाते हैं, आपको यहाँ दो ऑप्शन मिलता है, बर्थ और डेथ। अगर आप बर्थ सर्टिफिकेट बनाना चाहते हैं तो पहले यहाँ पर अपना कर्सर ले आइए। इसके बाद यहाँ पर ऐड बर्थ रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक किए, यहाँ आपके सामने पूरा फॉर्म खुल जाता है। इसे आपको पूरा भरना है। तो जैसे कि यहाँ फर्स्ट में आपको अपना लैंग्वेज चूज कर लेना है, जिसमें यहाँ इंग्लिश ही रहने देंगे और सेकंड लैंग्वेज यहाँ हिंदी कर देंगे। इसके बाद अगर आपने फर्स्ट टाइम ये फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ ज़ीरो एक करेंगे, फॉर्म नंबर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर जिस डेट को आप अप्लाई कर रहे हैं वो ऑटोमेटिक यहाँ फिल रहेगा। इसके बाद यहाँ नीचे बच्चे का जन्म तिथि डालेंगे। तो चलिए हम यहाँ कैलेंडर पे चूज़ कर लेते हैं, अक्टूबर 21 अक्टूबर 2020। इसके बाद यहाँ मेल फीमेल चूज़ करेंगे। तो चलिए हम मेल चूज़ कर लिए। इसके बाद यहाँ नीचे बच्चे का नाम डालेंगे। अगर बच्चे का नाम अभी तक नहीं रखा गया है तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं, लेकिन अच्छा यही रहेगा कि बच्चे का नाम रख देनी चाहिए और यहाँ पर डाल देने चाहिए। तो जैसे कि हम यहाँ नाम डाल देंगे। इसके बाद बच्चे का यहाँ middle name, last name, middle name है तो डालेंगे, नहीं है तो लास्ट नेम डालेंगे। इसके बाद यहाँ नीचे आ जाएंगे। यहाँ जन्म स्थान, बच्चे का जन्म कहाँ हुआ है, डेट ऑफ प्लेस यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि हाउस, यहाँ पर घर सेलेक्ट कर लिए। इसके बाद उस एरिया का पूरा लोकेशन देंगे जहाँ बच्चा पैदा हुआ है। तो जैसे कि हम यहाँ हाउस नंबर डालेंगे। इसके बाद स्ट्रीट में अपना गांव का नाम डालेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ डाकघर, आपका पोस्ट ऑफिस कहाँ पड़ता है वहाँ का नाम डालेंगे। इसके बाद यहाँ से आपका स्टेट ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट रहेगा। इसके बाद यहाँ सब डिस्ट्रिक्ट, इसके बाद यहाँ विलेज। विलेज अगर आप बदलना चाहते तो यहाँ पर क्लिक करके विलेज का नाम भी बदल सकते हैं। चलिए यहाँ पर वैसे ही रहने देंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पिन कोड डालेंगे। इसके बाद आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पर बच्चे के पिता का नाम डालना है, first name, middle name, last name. इसके बाद बच्चे के पिता का यहाँ आधार नंबर डालना है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर। इसके बाद नीचे आ जाना है। उसी तरह यहाँ बच्चे के माता का नाम डालना है। यहाँ पे उसके माँ का क्या नाम है, फर्स्ट नेम डालेंगे, यहाँ मिडिल नेम, लास्ट नेम। इसके बाद यहाँ आधार नंबर, इसके बाद यहाँ ईमेल आईडी, इसके बाद यहाँ मोबाइल नंबर। अगर ईमेल आईडी नहीं है तो आप सिर्फ मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं। इसके बाद नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पर बच्चे के जन्म के समय माता-पिता का एड्रेस कहाँ था तो यहाँ पर आपको उसको डालना है। जैसे कि यहाँ बिल्डिंग नंबर या फिर हाउस नंबर, इसके बाद यहाँ लैंड नेम, जगह का नाम, इसके बाद नीचे यहाँ पोस्ट ऑफिस का नाम डालेंगे और स्टेट सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, यहाँ से डिस्ट्रिक्ट और यहाँ से सब डिस्ट्रिक्ट और यहाँ से गांव का नाम। इसके बाद यहाँ पिन कोड डालेंगे। इसके बाद नीचे आ जाएंगे। यहाँ नीचे परमानेंट एड्रेस पूछा जा रहा है कि माता-पिता का परमानेंट एड्रेस क्या है। तो आपने जो ऊपर में फिल किए हैं जो एड्रेस, अगर वही माता-पिता का परमानेंट एड्रेस है तो आपको यहाँ पर टिक मार्क कर देना है। ऊपर का जितना भी एड्रेस आपने फिल किए हैं नीचे ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ये फॉर्म कौन भर रहा है, कौन फिल कर रहा है, उसका पूरा एड्रेस देना होगा, जैसे कि यहाँ नाम डालेंगे, इसके बाद यहाँ पर एड्रेस, इसके बाद उसका पिन कोड जो ये फॉर्म पूरा फिल कर रहा है। इसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना है। तो जैसे कि अगर बच्चे का पिता ही ये फॉर्म भर रहा है तो आपको यहाँ पे टिक मार्क कर देना है और ऊपर का जितना भी एड्रेस है यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल होके आ जाएगा। इसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज शो करेगा। यहाँ पे आपको रिलीजन टाइप कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर फादर का एजुकेशन लेवल चूज करना है, जैसे कि फादर कितना पढ़ा लिखा है। इसके बाद यहाँ पे फादर का व्यवसाय क्या है यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसी तरह यहाँ मदर का एजुकेशन लेवल चूज करना है और मदर अगर हाउस वाइफ है तो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको कुछ अदर इन्फॉर्मेशन देना होगा, जैसे कि यहाँ पे बच्चे की माँ का शादी के टाइम क्या उम्र थी, इसके बाद यहाँ पे बच्चे के जन्म के टाइम माँ की क्या उम्र थी, इसके बाद यहाँ पर अभी तक बच्चे की माँ का कितना बच्चा है। इसके बाद यहाँ आपको नीचे सेलेक्ट अटेंशन पर टाइप करना है, सिलेक्ट करना है कि बच्चा किसके देख रेख में पैदा हुआ है, जैसे कि यहाँ रिश्तेदार अथवा अन्य हम सिलेक्ट कर लिए। इसके बाद आपको यहाँ डिलीवरी मेथड में सिलेक्ट कर लेना है नॉर्मल। इसके बाद यहाँ बच्चे के जन्म का टाइम उसका वेट कितना था यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है जो कि फादर या मदर का भी दे सकते हैं एड्रेस प्रूफ के लिए और आपने जितने भी फॉर्म फिल किए हैं उसके प्रूफ के लिए। तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए फाइल पर क्लिक करेंगे, चूज फाइल। इसके बाद जिस भी लोकेशन में आपका डॉक्यूमेंट्स है उसे सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो चुका है। इसके बाद यहाँ नीचे आपको रीमार्क का ऑप्शन मिलता है, जो कि यहाँ पे अगर बच्चे का कोई भी निशान है जैसे कि गर्दन में तिल, तो यहाँ पर आप उसका रीमार्क लिख सकते हैं। इसके बाद आप सेव पर क्लिक करना है। जैसे ही सेव पर क्लिक करते हैं आपका पूरा फॉर्म खुल जाता है, जो कि आपने जितना भी फॉर्म फिलअप किए हैं, भरे हैं, यहाँ पर आपका पूरा फॉर्म खुल के आ जाता है। आपको सब कुछ सही से चेक कर लेना चाहिए। अगर कहीं भी आपको गलत लगे तो यहाँ पर एडिट पर क्लिक करके आप एडिट भी कर सकते हैं। और अगर आपको सब कुछ सही लगे तो आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक कर देते हैं आपके सामने इस प्रकार का फॉर्म जनरेट हो जाता है, जो कि आपको सबसे पहले रेफरेंस नंबर मिल जाता है। इस रेफरेंस नंबर को आपको कॉपी करके रख लेना है। इससे आप अपने फॉर्म का, अपने सर्टिफिकेट का स्टेटस चेक कर सकते हैं। इसके बाद आपको इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है या फिर के डायरेक्ट प्रिंट करके निकाल सकते हैं और इसको ले जाकर आपको अपने रजिस्टर ऑफिस में जमा करना होगा। तो जैसे कि यहाँ आपका रजिस्टर ऑफिस का पूरा पता दिया गया है, यहाँ ले जाके आपको जमा करना होगा। तो आप जैसे ही ये फॉर्म ले जाकर रजिस्टर ऑफिस में जमा करते हैं, रजिस्टर ऑफिस के जो भी कार्यकर्ता है वो आपका काम आगे बढ़ा देता है। तो इस प्रकार से आप अपने बच्चे का BIRTH CERTIFICATE ONLINE APPLY कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो में आपको सब कुछ सही से जानकारी दे पाए होंगे और वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि ऐसी और भी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।